Welcome to my channel, it's me Simran Sahni. तो welcome to the base question series. तो एग्जाम आने से पहले ज़रूर ऐसा लगता है काश पूरे चैप्टर के कुछ ऐसे क्वेश्चन पता होते जो मेरे को अच्छे अच्छे नंबर दिला देते। हाँ, तो आप बिल्कुल सही जगह पर आए हो। आज मैं आपको हर चैप्टर के जो है ऐसे क्वेश्चन बताने वाली हूँ जो एग्जाम में डेफिनेटली हेल्प करेंगे। हर कोने से क्वेश्चन ढूंढ के मैंने इस वीडियो में इंक्लूड कर दिया है, तो अगर ये क्वेश्चन कर लिए आपकी एग्जाम की तैयारी हो जाएगी पूरी, ठीक है। तो आपको करना क्या है, सिर्फ और सिर्फ मेरे चैनल को जाके सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना है, क्योंकि डेली बेसिस पे क्लास टेन इंग्लिश की क्वेश्चन आंसर सीरीज की वीडियो अपलोड होती है। उसके बाद हम राइटिंग सेक्शन कवर करेंगे, ग्रामर भी। तो सारे मेरे क्लास टेंथ वाले भाई बहन go and check out the playlist on my channel, जिससे कि आपकी इंग्लिश की तैयारी हो जाए पूरी और सौ में से सौ नंबर हो जाए आपके गारंटीड पक्के। ओके, तो बुक वन के बेस क्वेश्चन सीरीज हम कंप्लीट कर चुके हैं, यानी बुक वन के हर चैप्टर के बेस क्वेश्चन हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब बारी है बुक टू की, तो चलो बिना कोई टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करेंगे हम बुक टू के पहले चैप्टर से, द ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी। जो छोटा सा क्यूट सा डॉक्टर ट्रिकी जो बहुत लालची था, हर समय खाना खाता रहता था, उसकी मिसेस पम्फ्री जो उसकी ओनर थी वो उसको फीड करती रहती थी। तो उस वाला चैप्टर आज हम पढ़ेंगे और कैसे जो डॉक्टर हैरियट थे वो ट्रिकी को बिना कोई दवाई दिए ठीक कर देते हैं। ये जो पूरा पूरा चैप्टर था, इतना ही सुंदर chapter, you know book two के चैप्टर ना और भी ज़्यादा अच्छे हैं बुक वन के चैप्टर से। तो इसीलिए चलो अब इसी नोट पे स्टार्ट करते हैं अब अपने बुक टू के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और कई बार बच्चों को ऐसा लगता है कि बुक टू तो ठीक है चलो बाद में कर लेंगे। गाइस जितना आपका बुक वन से क्वेश्चन पूछा जाएगा उतना ही बुक टू से पूछा जाएगा, तो दोनों ही इक्वली इंपॉर्टेंट है। और इनफैक्ट बुक टू में तो चैप्टर्स भी कम है, तो जल्दी से कंप्लीट करो इन्हें भी, ठीक है। फिर ग्रामर भी तो करनी है, राइटिंग भी तो करना है, तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला question is why was the author worried about Tricki. तो author was worried about Tricki because Tricki had become hugely fat like a bloated sausage with a leg at each corner. तो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया था, ह्यूजली फैट, ठीक है। वर्डिंग एनसीईआरटी वाली ही यूज करना है इस आंसर के अंदर, नंबर मिलेंगे बढ़िया से। तो ट्रिकी ह्यूजली फैट हो गया था like a bloated sausage with a leg at each corner, यही लिखना, ठीक है। Why is Mrs Pumphrey worried about Tricki? क्यों चिंता हो रही थी उनको? ट्रिकी की चिंता इसलिए हो रही थी क्योंकि उसकी तबीयत खराब हो गई थी, उसने खाना खाना बंद कर दिया था, वो वॉमिटिंग कर रहा था और उसे ऐसा लग रहा था मिसेस पम्फ्री को दैट ट्रिकी को हो गया है कोई सीरियस हेल्थ इशू, जैसे उसे मैल न्यूट्रिशन ना हो गया हो। बट आखिर बात क्या थी कि वो इतना ज़्यादा खाता रहता था, खाता रहता था कि उसकी तबीयत इस चीज़ से बिगड़ गई थी। Why did Mrs Pumphrey keep on giving Tricki excessive food? क्यों मिसेस पम्फ्री ट्रिकी को हर समय खाना खिलाती रहती थी, खिलाती रहती थी, कभी चॉकलेट, कभी पाए, कभी ये, कभी वो, क्यों खिलाती थी? क्योंकि गाइस वो थोड़ी सनकी थी, उनको क्या लगता था दैट ट्रिकी के अंदर एनर्जी नहीं है, उसके अंदर स्ट्रेंथ नहीं है, इसलिए वो उसे हेल्दी फूड देती थी। अब वो क्या क्या खिलाती थी, रात को हॉर्लिक्स खिला रही है, रम, एग्स, ये वो, पता नहीं क्या क्या खिलाती रहती थी। उन्हें लगता था ये कमज़ोर हो रहा है तो इसे खाना खिलाती रहूँ मैं हर समय।
Next question, what are the things that Mrs Pumphrey give to Tricki? ये बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या क्या खिलाती थी पम्फ्री जी ट्रिकी को, कौन कौन से नाश्ते खिलाए जाते थे, पकवान खिलाए जाते थे? तो मिसेस पम्फ्री ट्रिकी को लिटिल एक्स्ट्रा देती between meals to build up his strength, यानी कि जो खाना है, जो डॉग फूड उसको मिलता होगा, खाना तो मिलता ही है, उसके बीच में, मील्स के बीच में, यानी कि सुबह शाम दोपहर रात का खाने के बीच में उसको वो खिलाती थी माल्ट और कॉड लिवर ऑयल पिलाती थी, और रात को सोने से पहले बोल ऑफ हॉर्लिक्स और वो जो चॉकलेट और वो जो पेस्ट्री केक वगैरह भी वो ऐसे चीज़ें भी खाता था, ठीक है। Why did not Mrs Pumphrey give Tricki exercise? तो एक दिन डॉक्टर पूछते हैं उनसे जब मिले होते हैं कि भाई एक्सरसाइज क्यों नहीं करा रहे हो आप इसको, ये तो इतना फूलता जा रहा है, इतना मोटा हो चुका है, डॉग है ये, क्या है क्या है, आप क्यों नहीं एक्सरसाइज करा रहे हो? तो वो क्या जवाब देती है? तो गाइस अगर आपने मेरे से चैप्टर पढ़ा होगा तो इसे मैंने हाईलाइट करके कहा था, ऐसी ऐसी बातों में भी एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो वो इसलिए नहीं दे रही होती है plenty of exercise because Hodgkin जो उनके घर का गार्डनर था उसको कोई बीमारी हो गई थी लंबो को, बैक पेन वगैरह की, तो वो उनको रिंग थ्रोइंग, जैसे वो रिंग फेंकते ना डॉग पकड़ के लाते, वो सब वो नहीं करा पा रहा था, ठीक है। What does she does to help him, is she wise in this? जब वो देखते हैं कि भाई ट्रिकी की तबीयत खराब हो रही है तो मिसेस पम्फ्री क्या करती है और क्या वो सही थी? तो जब मिसेस पम्फ्री को लगता है कि ट्रिकी की तबीयत खराब हो रही है तो Mrs Pumphrey start give him extra snacks और खाना देने लगते हैं, उन्हें लगता है कमज़ोर हो रहा है, मैल न्यूट्रिशन हो रहा है, ठीक है, like malt, cod liver oil, Horlicks, apart from his main meal. Main meal तो चलती थी, वो तो डिनर लंच और ब्रेकफास्ट चल रहा है, उसके बीच बीच में to improve his condition. She also continues to satisfy his sweet tooth, तो उसके वो मीठे खाने का भी बहुत शौक था, तो उसको क्रीम केक्स, चॉकलेट सब दे दी थी। एंड चलो ठीक है खाना खिला दो, एक्सरसाइज तो करा दो। She did not give him any exercise considering him listless. जब वो आलसी सा लगता तो वो कहती थी इसमें जान नहीं है, क्या एक्सरसाइज करेगा ये। And she is not wise doing so because over feeding Tricki is worsening his condition instead of improving it. तो ऐसे आप इसको आंसर कर सकते हो कि भाई खिला खिला के तो उसकी कंडीशन को वो और वर्स कर रही थी। So I am explaining it to you in Hindi, बहुत सिंपल इंग्लिश में यहाँ पे आंसर लिखा है। सारे स्टडी मटीरियल्स में से मैंने चुन चुन के क्वेश्चन निकाले हैं, सीबीएसई के जो स्टडी मटीरियल होते हैं उनमें से और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स में से जो एग्जाम में आए भी हैं, और बहुत ईजी लैंग्वेज है ये, ठीक है। What made Mrs Pumphrey call the vet? Mrs Pumphrey ने वेट को क्यों कॉल करा था? वेट कौन थे? डॉक्टर हैरियट। वह कॉल क्यों करा था? क्योंकि एक दिन क्या हुआ, ट्रिकी की इतनी तबीयत खराब हो गई कि उसने अपना फेवरेट खाना भी बंद कर दिया। वैसे तो वो बहुत लालची था, जब दो खाने को वो हर समय कुछ ना कुछ खाने को रेडी होता था, बट एक दिन उसने अपने फेवरेट खाना खाने से मना कर दिया, सब कुछ बिल्कुल वो चुपचाप बैठने लगा, वॉमिटिंग करने लगा, तो वो उन्हें कॉल कर दिया है। तो Tricki had become fat and lazy, he used to lie down on his rug and pant. He also refused to do, uh, eat his favorite dishes. उसने फेवरेट डिश खाने को मना कर दिया। His bouts of vomiting, बहुत ज़्यादा वॉमिटिंग कर रही थी, तो इसलिए मिसेस पम्फ्री डिसाइड करती है डॉक्टर जेम्स हैरियट the wait थे उनको कॉल करने को। What does the author mean by she set off head down along the road as if Determined to put the new regime into practice immediate. New regime पता है ना, मतलब नया रूल, नया शासन टाइप का। तो ये कब हुआ था? अगर आपने मेरी वीडियो से चैप्टर पढ़ा है तो आपको पता होगा गाइस। तभी मैं आपको कह रही हूँ कि जाके क्लास टेन इंग्लिश की प्लेलिस्ट से सारे के सारे चैप्टर्स को पढ़ लो, क्योंकि एक एक बात आपके दिमाग में फिट हो जाएगी अगर आपने मेरी वीडियो से चैप्टर को पढ़ा है। मैं आके चैप्टर को सुना नहीं रही हूँ कि हाँ जी मैं डॉक्टर जेम्स हेरियट हूँ एंड ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है। नहीं गाइस, मैं आपको नरेट नहीं कर रही हूँ, मैं चैप्टर को एक्सप्लेन कर रही हूँ कि क्या कैसे होने वाला है और एक एक लाइन एनसीईआरटी की मैंने एक्सप्लेन कर दिया, वो भी सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर। ये चैप्टर तो बहुत जल्दी कंप्लीट हो गया, तो जल्दी बिना कोई टाइम वेस्ट करे चैप्टर ज़रूर से पढ़ लेना इन क्वेश्चन से भी पहले। तो ये कब बात हो रही है, ये वाली लाइन कब बोलती हैं जेम्स हेरियट जी? वो ये तब बोलते हैं जब वो मिसेस पम्फ्री को समझाते हैं कि नहीं नहीं, जब वो देखते हैं ना उनको वॉक करते हुए ले जाते हैं ट्रिकी को, और वो देखते हैं भाई ट्रिकी तो इतना जो है ब्लोटेड सॉसेज जैसा हो गया, तो वो उसको पूछते हैं मिसेस पम्फ्री को कि भाई आप गार्डनर वार्डनर जो तुम्हारा नहीं है, जब वो बताती है कि मैं एक्सरसाइज नहीं करा रही हूँ, तो मिस्टर हेरियट कहते हैं कि नहीं आपको अब कुछ केयर करनी पड़ेगी ट्रिकी की, वरना इसकी हालत ख़राब हो जाएगी। तो जैसी पता है ये मिसेस पम्फ्री कैसी लेडी थी, ऐसे डॉक्टर की बात एक बार सुनिए तो समझ जाती है, हाँ मैं ज़रूर करूँगी। जैसे मैं तुम्हें कह रही हूँ चलो गाइस पढ़ना शुरू करना है, तो एक दो दिन तो तुम बहुत डिटरमाइंड रहती हो, तीसरे दिन फिर उसी वाली ही प्रोक्रास्टिनेशन मोड पे। तो same was with Mrs Pumphrey. जैसे ही डॉक्टर उन्हें समझाते फॉर द फर्स्ट टाइम, जब वो मिले थे उनसे वहाँ गार्डन में, हमारे चैप्टर में फर्स्ट टाइम में जो मीटिंग उनकी दिखाई है, तो डॉक्टर उन्हें समझाते हैं कि आप इसका ध्यान रखना, तो वो ऐसे चलती हैं ऐसे सेट फुट, मतलब कि बिल्कुल तैयार हो जाते कि हाँ भाई आज तो घर जाके मैंने ट्रिकी को डाइटिंग करनी है। बट होता क्या है, डॉक्टर को खुद भी पता था कि वो ऐसा कुछ नहीं करने वाली है। एक्सपेक्टेड कॉल, यानी कि कुछ समय बाद ही उनका आंटी का फ़ोन आता है जी मेरा ट्रिकी की तो बहुत हालत ख़राब हो गई है। क्यों? क्योंकि उन्होंने बोला तो उनको कि मैं घर जाके डाइटिंग दूंगी, बट वो ट्रिकी को मना नहीं कर पाती थी। तो यही लिखा है, when the veterinary surgeon strongly recommended her to control Tricki's diet and give him regular exercise, then Mrs. Pumphrey walked away from there like that as if she was going to implement the suggestions of the vet immediately. तो आप इसको अपनी लैंग्वेज में लिखना that Mrs. Pumphrey, uh, told Mr. Herriot that she will implement, uh, Tricki's diet and his and he will and she will start giving Tricky exercise. So therefore Mr. Herriot या Dr. Herriot said that she was, uh, going to start a new regime into practice. Simple language में भी आंसर आप कर सकते हो, ठीक है, कि उन्होंने पहले बता दिया, uh, Mrs Pumphrey promised to Doctor Herriot that she will start giving, uh, Tricky proper diet and exercises, so therefore he said, और ये वाली पूरी लाइन कॉपी कर दी। तो ये बेस क्वेश्चन करने का मतलब ये नहीं है कि बस मैंने आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता दिए जो आपको एग्जाम में मदद करेंगे। दूसरी चीज़ ये है कि आपकी प्रैक्टिस हो, जैसे जैसे मैं आपको यहाँ पे बता रही हूँ क्वेश्चन, अपने मन में इन क्वेश्चन को सोचो, बोलो, ट्राई करो इनको सॉल्व करने की, ठीक है। The expected call came within few days. Expected call मतलब जिस चीज़ का वेट है, जिस फ़ोन कॉल का इंतजार तो उन्हें आ जाता है, फ़ोन कॉल क्या आती है, ट्रिकी की तबीयत बिगड़ जाती है, ठीक है। Why was the author expecting call? Author को कैसे पता था कि कॉल उन्हें आएगी ही आएगी, ठीक है। तो author was expecting the call because he knew that Mrs Pumphrey The author was expecting the call because, guys, he knew that Mrs. Pumphrey was not going to implement any of his suggestion. उन्हें पता था मेरी कोई बात ये मानने नहीं वाली है and would call him very soon और बहुत जल्दी मुझे फ़ोन करके कहेंगी when Tricki would fall sick. ठीक है the call was about to Tricki's health who had stopped eating or moving. और इसमें दूसरा क्वेश्चन ये था that what was the call about. जब आंटी फ़ोन करती है तो किस बात के लिए फ़ोन करती है तो the call was about Tricki's health who had stopped eating or moving the cause of Tricki's ailment?
What was
Tricky की बीमारी का क्या रीजन था? तो ट्रिकी वॉज ओवरफेड ये वर्ड्स ना लिखो अपनी नोटबुक के अंदर ओवरफेड आपको ये नहीं लिखना, बहुत ज़्यादा खाना खिलाती थी मिसेस पम्फ्री ये तुम्हें हिंदी में पता है। इसे इंग्लिश में कैसे प्रेजेंट करोगे मैं बता रही हूँ, उसको लिखो overfed Tricki was overfed by Mrs Pumphrey ठीक है, ये पी रह गया इसमें। He became hugely fat and inactive lazy inactive listless ये वर्ड यूज़ करना ट्रिकी के लिए। आलसी हो गया था वो, उसमें एनर्जी नहीं थी। और इस चीज़ को कैसे लिखते हैं हम? लिस्टलेस जिसमें एनर्जी ना हो वो लिस्टलेस है। इनएक्टिव ही वॉज़ पैम्पर्ड ये भी लिखना that tricky को वो बहुत पैम्पर करती थी, लाड प्यार से बिगाड़ रखा था। With lot of cream cakes chocolates hot links ठीक है। This was the main cause of his illness ठीक है। How was Tricki sent off to surgery अब जिस दिन ट्रिकी को भेजा जाता है क्लिनिक में तो कैसे भेजा जाता है? तो Tricki was sent off to the surgery with all luxurious item देखो डॉग्स को ना इतनी चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। वो अपने आप जो है हर चीज़ को वो अडॉप्ट कर सकते हैं अडेप्ट कर लेंगे वो इन्वायरमेंट के अंदर। अब भाई उनको तुम इतने सुंदर सुंदर बेड दे रहे हो, इतने सारे ये रात को खाना खाने का मग हो गया, ये वाला बर्तन अलग, ये वाला बर्तन अलग, ये सर्दी का कपड़े, ये गर्मी के कपड़े, उन, वो बहुत ही ज़्यादा ओवर पैम्पर करती थी तो वो सब सामान वो उनकी गाड़ी में रखवाती हैं ऑथर की, ठीक है। तो his day bed night bed cushion toys Mrs Pumphrey also broke into tears when author started the car जब वो ऑथर जा रही होती है उसको गाड़ी में लेके तो वो रो रही होती है, हाय मेरा बच्चा जा रहा है। ठीक है, अब आप मुझे एक क्विक क्वेश्चन है बताओ कि मिसेस पम्फ्री उसको कितने दिनों के लिए वो भेजते हैं वहाँ पे? वो सर्जरी में क्लिनिक में कितने दिन रहता है? आपको बताओ ऑप्शन नहीं दे रही हूँ, बताओ टोटल कितने डेज़ रहता है। What did the vet give Tricki for two days first two days Tricki को वो क्या देते हैं गाइस सो फ़र्स्ट टू डेज़ उन्होंने ट्रिकी को कोई खाना ही नहीं दिया, सिर्फ़ और सिर्फ़ पानी दिया उन्होंने ट्रिकी को। How does he treat dog Tricki कैसे जेम्स हेरियर ने ट्रिकी को सही करा? और ये please click the screenshot of this question this is very important question for your exam तो James Herriot treats Tricki just like he would treat an overweight and lazy dog बहुत आसानी से उन्होंने उसे ट्रीट करा, जैसे वो किसी भी ओवरवेट डॉग को ट्रीट करते हैं। He cut down his food intake उसको खाना खिलाना, जितना खाना उसको खिलाया जाता है उसको कट करा and keep him under strict observation for the initial days initial days में तो बहुत ध्यान दिया उसके ऊपर, सिर्फ़ पानी पीने को दिया उसको at the hospital he gradually increases Tricki's food फिर धीरे धीरे उसे फ़ूड दिया and sets him free for physical activities to improve his फिर उसे बाहर जाने दिया बाकी डॉग्स के साथ। तो जब रनिंग करेगा, घूमेगा, फिरेगा तो फिर कम से कम उसके अंदर एनर्जी आएगी एंड वो एक अच्छा हेल्दी डॉग बन जाएगा। What are the things Mrs Pumphrey used to send to surgery यानी कि भाई मिसेस पम्फ्री अब वहाँ पे भी अपने उसी ढर्रे पे थी। जब वो ट्रिकी उनके साथ था डॉक्टर हेरियट के साथ क्लिनिक के अंदर तो हैरियट की तो पूरी पार्टी थी, ठीक है, पार्टी पार्टी यह हो गया था उनका, क्योंकि भाई उनको रोज़ बढ़िया बढ़िया चीज़ें खाने को भेजाती थी मिसेस पम्फ्री। दो दो डजन्स ऑफ फ्रेश एग रोज़ सुबह आते थे ट्रिकी की स्ट्रेंथ बढ़ाने के लिए, ठीक है। ब्रांडी आती थी ट्रिकी के लिए, और भी पता नहीं क्या क्या टेस्टी टेस्टी चीज़ें वो भेजती थी, वो पूरा एक आपको लर्न कर लेना उसको भी, ठीक है। Why is he tempted to keep Tricki as a permanent guest? तो एक दिन क्या होता है, हमारे डॉक्टर हेरियट सोचते हैं कि भाई ट्रिकी को परमानेंटली अपने पास रख लूँ क्या। क्यों सोचते हैं वो? क्योंकि वो जो टेस्टी टेस्टी खाना हो रहा होता है। तो Mister Herriot was tempted to keep Tricki on as a permanent guest because of the good food and wine he is enjoying in Tricki's name. तो जितने भी वाइन आती थी ना और जितना भी खाना पीना आता था वो अपने खुद नहीं खाते थे, खुद भी खाते थे और अपने सारे ऑफिस के जितने भी स्टाफ वाफ था उनके क्लिनिक का, उनके साथ शेयर करके अंडे खाने हैं, कभी कभी वाइन पी रही है, कभी ब्रांडी आ रही है, कभी कुछ आ रहा है, कभी कुछ आ रहा है, तो उनके काफ़ी मज़े हो गए थे। He does not want to lose the luxurious inflow of fresh egg, wine and brandy, इसलिए वो चाहते थोड़े समय के लिए रख लेते हो, बट then नहीं गाइज, वो ऐसा नहीं करते हैं, वो उसको वापस भेज देते हैं, ठीक है। What kind of a person do you think a narrator, a veterinary surgeon is? Would you say he is tactful as well as common sense? कैसे इंसान है वो, क्या लगता है कॉमन सेंस है? हाँ जी, बहुत कॉमन सेंस है उनके अंदर। उन्होंने मिसेस पम्फ्री को ना बहुत तरीके से डील करा जैसे उन आंटी को डील करना चाहिए था। अगर वो उन्हें जाके समझाती नहीं मैम आप डाइट कम करो ये वो, वो नहीं समझती। उन्होंने कहा अगर ट्रिकी को सही करना है तो इसे इस घर से बाहर निकालना पड़ेगा, तो वो उसे वहाँ बुलाते हैं पंद्रह दिन के लिए। और फिर वो मिसेस पम्फ्री को बताते नहीं है कि कैसे उन्होंने उसको ट्रीट करा कि खाना ही नहीं दे रहे, वो तो आ जाती मेरे मेरे बच्चे को वापस करो तुम इसे खाना नहीं। वो बहुत ही ना ट्रिकी को ट्रिक से ट्रीट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं वो, उनको कुछ नहीं बताते। जब भी मिसेस पम्फ्री का फ़ोन आता था वो उनको कहते थे ट्रिकी इज कॉन्वेल्सिंग। कॉन्वेल्सिंग वर्ड याद रखना है, एग्जाम में आ सकता है। कॉन्वेल्सिंग मतलब है कि आपकी अगर तबीयत ख़राब हो तो जो वो जो स्टेज होती है ना, जब तबीयत ठीक हो रही होती है, रिकवरी की स्टेज, उसको कन्वेल्सिंग कह सकते हैं। तो जब भी आंटी फ़ोन करती थी, आंटी मतलब मैं किसको कह रही हूँ, मिसेस पम्फ्री को, तो जब भी आंटी फ़ोन करती थी तो हमारे वेट क्या कहते थे, ट्रिकी इज कॉन्वेल्सिंग। तो चलो पढ़ लेते हैं। The narrator seems to be practical person with a lot of common sense. He is helpful to others as well. The way he treats Tricki without a single medicine tells about his common sense. वो चाहते तो भैया अपना बिल बना देते, ये मेडिसिन ये मेडिसिन ये मेडिसिन, नहीं गाइस, वो एक अच्छे इंसान, भले इंसान, एक प्रैक्टिकल कॉमन सेंस वाले इंसान है, उन्हें पता तो उसे दवाई की ज़रूरत नहीं है, तो वैसे ही ट्रीट करा। Moreover they the way he shares eggs, wines and brandy sent by Mrs. Pumphrey to with his staff tell us about his good nature. अब देखो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि भाई इतनी बढ़िया बढ़िया चीज़ें आनी तो क्यों अपने क्लिनिक के स्टाफ के साथ शेयर करो, बट उन्होंने ऐसा नहीं करा, वो शेयर करते हैं। That mean he was a good natured man. What was the reaction of Tricki when he saw Mrs. Pumphrey at the surgery? तो ट्रिकी बहुत पागल सा हो जाता है, खुश हो जाता है और कूद के जाता है उनके पास एंड वो उनको बहुत ज़्यादा प्यार करता है। ऑब्वियसली वो मालिक को अपने प्यार तो करें, क्वेश्चन नहीं दिख रहा होगा।
कोई क्वेश्चन गई ना।
क्वेश्चन है Why did Mrs Pumphrey say this is a triumph of surgery? क्यों मिसेस पम्फ्री जाते जाते जब वो गाड़ी में वापस जा रही होती है, बड़ी सी काली चमचमाती गाड़ी में जब वो जा रही होती है, तो क्यों कहती हैं वो डॉक्टर हेरियट को थैंक यू करके ट्रायम्फ ऑफ सर्जरी? ट्रायम्फ मतलब होता है विक्ट्री क्यों है? तो आपको अब गाइज आपको होगे because Tricki was cured that's why she said Tricki की तबीयत ठीक हो गई थी इसलिए कहा। बट गाइज ये तो एक लाइन में थोड़ी आपको नंबर मिलेंगे, एग्जाम में तो बड़ा चढ़ा के लिखना है, तो बड़ा चढ़ा के लिखने के लिए पूरे चैप्टर की आपको समरी लिख देनी है। कैसे लिखोगे? Mrs Pumphrey was worried on noticing Tricki's listlessness, bouts of vomiting and lack of interest in food. She could not bear to see him in pain, so she called on Dr. Herriot, who advised hospitalization for Tricki for a fortnight. 15 दिन के लिए उसे हॉस्पिटलाइज करा था। The doctor knew that the chief cause of Tricki's ailment was overfeeding. उन्हें पता था ज़्यादा खाने खाने की वजह से ये बीमार है। He was uh, confident that by restricting the dog's diet he would be able to make him well again. तो वो उसे अच्छी डाइट देके उसको सही कर देते हैं, उसके ऊपर एक अच्छी खासी नज़र रखते हैं और वो ट्रिकी को पहले दिन पानी ज़्यादा देते हैं, खाना नहीं देते, फिर धीरे धीरे उसको खाने की डाइट प्लान बनाते हैं और उसको एक्सरसाइज कराते हैं। तो according to Mrs Pumphrey such a quick and complete cure, इतना बढ़िया उनका ट्रिकी हो चुका था पंद्रह दिन के बाद, तो वो कहती है is only possible after a surgery. उन्हें ऐसा लगता है कि कोई सर्जरी करी होगी इसकी ट्रिकी की, बट एक्चुअली में कोई सर्जरी करी, किसी भी टाइप की सर्जरी कराई गई क्या, कोई मेडिसिन दी गई या कोई ऑपरेशन करा? नहीं। क्या हुआ, बस सिंपल डाइट दी और वो ठीक हो गया। तो मिसेस पम्फ्री को तो ये लग रहा था कि भाई उसकी सर्जरी हुई है और वो उससे रिकवरी उसकी अच्छी हो गई है, तो इसलिए वो कहती है it is a triumph of surgery. Triumph मतलब विक्ट्री ऑफ सर्जरी, आपने क्या बढ़िया सर्जरी कर दी है, ठीक है। Do you think Tricki was happy to go home? तो येस गाइस, ट्रिकी को बहुत खुशी हो रही थी घर जाके, जैसे वो जो है उनको प्यार करता है अपनी मालकिन को, मिसेस पम्फ्री को। What do you think will happen now, यानी कि अब क्या लगता है घर जाके क्या होगा, क्या मिसेस पम्फ्री सुधरेंगी या पहले जैसी हो जाएंगी? तो इसको आंसर आप कैसे करोगे? Either Mrs Pumphrey will mend her ways, may be possible वो सुधर जाए, मेंड हर वेज मतलब सुधर जाए, and make Tricki an agile and healthier dog, और उसको एक हेल्दी डॉग बनाएगी, और she may go back to her old ways of spoiling Tricki's habit, और पहले जैसे भी हो सकती हैं। Okay, next question, excess of everything is bad, comment in the wake of Mrs Pumphrey's love for Tricki. अब ये एक लॉन्ग क्वेश्चन है, ये आपको खुद से करना है, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक दो दिनों में आंसर अपलोड करूंगी। मतलब कि एक्सेस ऑफ एवरीथिंग गलत है, ऑब्वियसली आप ये लिखोगे yes excess of everything is bad, और नीचे पूरा आपको चैप्टर एक्सप्लेन कर देना है that how Mrs Pumphrey use to overfed Tricki and it resulted it into its ailment. He was not even able to eat his favourite food, he became very unhealthy, he became very ill. So therefore we should love each other, we should care for each other, but not at the cost of one's health. ऐसे कुछ करके ना अलग अलग सी लाइनें बना के एक बढ़िया सा आंसर लिखो। इतने क्वेश्चन तो अभी आपने पढ़ ही लिए हैं। और last question is write the character sketch of doctor James Herriot. तो आप ये कुछ लाइंस चेक कर सकते हो हैरियट के करेक्टर स्केच की, और पेम्फ्री का भी करेक्टर स्केच चाहिए और ट्रिकी का भी करेक्टर स्केच, तीनों का आ सकता है एग्जाम में, शॉर्ट लॉन्ग में किसी में भी। तो वो मैं बाद में आपको करेक्टर स्केच वीडियो में बता दूंगी। तब तक के लिए अभी हम चलते हैं। बहुत सारे क्वेश्चन इस चैप्टर के तो हमने कंप्लीट कर लिए हैं, अब मैं मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में जहाँ हम नेक्स्ट चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कवर करेंगे। These are very important guys. बस ये पढ़ लिया, अब आपको बस कैरेक्टर स्केच देखना हो, पूरा चैप्टर कंप्लीट है आपका। बस चैप्टर पढ़ लेना and you are completed with this chapter. इसको टिक लगा दो इन क्वेश्चंस को करने के बाद। तो एक कॉपी में इन क्वेश्चन को ज़रूर से नोट डाउन करके जब भी टाइम मिले सॉल्व करके देख लेना। मैं चलती हूँ, बाय, टेक केयर, बेस्ट ऑफ लक। डिस्क्रिप्शन बॉक्स को जाके चेक करो, वहाँ पे ये सारी फोटोज़ मैंने इंस्टाग्राम पे अपलोड कर दिया। तो अगर आपको स्लाइड में क्लिक नहीं कर पाए थे तो you can go and check the photos on my Instagram ID. और प्लेलिस्ट गिवन है, इंग्लिश की प्लेलिस्ट गिवन है, चैप्टर्स की भी, और क्वेश्चन आंसर की प्लेलिस्ट का नाम है class tenth English base question. तो उसमें से जाके आप ये एमसीक्यू और शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन चेक कर सकते हो। तो बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।